आज एक बहुत ही बड़ीया वीडियो मैं आपको शॉर्ट एंड स्वीट में बता रहा हूं यह MBBS अब्रॉड 2023 के अंदर कैसे आप डिसाइड कर सकते हो और क्यों इतने सारे बच्चे अब्रॉड के लिए युनों आप्ट करते हैं बेसिकली जो प्रॉड्लम रहता है या तो नीट में इंडिया में मिलता नहीं है या तो इंडिया के कॉस्ट नहीं है इंडिया में कॉस्ट है जो प्राइवेट कॉलेजिस में हो पचास से असी लाग की है और जो पोस्ट ग्राइडुएट करने के लिए इंडिया में एक एक स स्टूरंट्स को मेरिट का प्रॉब्लम है जो भी स्टूरंट क्वालिफाई होता है वो क्या करता है जैनिवरी फेब्रोरी से अपना अब्रॉड का सीट ब्लॉक कर देता है कहां पर करोगे बेज़ ऑन यौर अवेलिबल बजी या तो मैक्सिमुम स्टूरंट्स क्या करते हैं इंडिया में या तो फिर वो चूज करते हैं Georgia या तो Serbia based on the budget या तो फिर European Union के अंदर जाते हैं जैसे Croatia है, Lithuania है, Latvia है, Poland है, you know all these which are very expensive but not so much expensive तो कि इंडिया में अगर आप छोटे से गाउं में छोटे private college में भी अगर आप management seat लेते हो या तो NRI seat लेते हो उससे भी कम cost में submit the documents, processing शुरू करना पड़ेगा on time, otherwise यहाँ पर admissions जून महिने में खतम हो जाते हैं, same is the case with this, Georgia and Serbia, already चालू हो गया है, सबका applications, they create this as a plan B, nobody believes that I am going to guarantee it, you know India में 5% लोगों को MBBS के admission की seat मिलती है, 18 लाख लोग exam देते हैं, करीब-करीब 1 लाख लोगों को seat मिलती है, 50% प्रिवेशन होती है, 50% paid seat है, so you know the chances of getting the admission in India, you must have a backup plan, और वही बैक अप प्लान MBBS अगर आपको 2023 में मेडिसीन पढ़ना शुरू करना है, तो आपको किसी भी हिसाब से एक बैक अप प्लान तयार करना पड़ेगा, based on your available budget, आपको मैं बताता हूँ, 25 लाख से एक करोर तक के multiple options आपके पास available है, depending on your budget, you select, आप प्राइवेट कॉलेज का वेट करते रहते हो, 87 लाख रुपे का मेरा setting है, मेरा पहचान है, मैं MLA के पास गया, मैं उसके पास गया, सर एक recommendation letter ले गया, मेरा admission हो जागा, इस अब होने वाला नहीं है, इंडिया में कोई agent, कोई recommendation नहीं चलता, सारा कुछ NTA exam लेती है, और उसके बाद में MCC के counselling के थ्रू ही हर seat जा दी है, तो फालतू, यहाँ वाँ time pass मत करना, सीधा-सीधा अपना career को एकदम straight forward अपना ये कर लेना, decision ले लेना, कि भाई, या तो इंडिया में, या तो abroad में, क्या मैं open हूँ abroad के लिए, तो मेरा budget कितन है, और budget के हिसाब से आप वहाँ की seat पहले से block कर सकते हो, आपको मोक्ष के counsellors एक एक युनिवर्सिटी के बारे में आपको समझा सकते हैं, कौन से country में, कौन से university आपको सही तरीके से मिल सकती है, इसके बाहर, फालतू countries भी मिलेंगे, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, उस्ब पूरे लेरिया के हैं, जिनके पास कोई advisory services नहीं है, कोई honest counselor नहीं है, बस बच्चा उठाए और बेज दिया, वहाँ पे कोई quality of education, English speaking teacher तक नहीं मिलेगा आपको, ये वाला हालत में आपको किर्गिस्तान वाले सारे countries मिलेगे, quality teaching चाहिए, quality education चाहिए, सही तरीके से guys, contact mocs to understand, go deeper, how to ensure your medical seat in 2023, thank you, bye